हे वेलकम दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Auto Compare के एक और नए एपिसोड में। दोस्तों, आज का ये वीडियो हमारा सेकेंड हैंड कंपेयर सीरीज का चौथा वीडियो है, जहां पर हम आपके लिए आज कंपैरिजन लेके आए हैं मारुति सुजुकी ऑल्टो 800 और hyundai Eon। जी हाँ दोस्तों, आज की वीडियो हम कंपेयर करेंगे दोनों की सेकेंड हैंड मॉडल्स के बीच में और देखेंगे अगर कोई आदमी सेकेंड हैंड मार्केट में गाड़ी लेना चाहता है तो क्या ऑल्टो एक ज़्यादा बेहतर ऑप्शन होगी या ईऑन। फाइंड आउट करेंगे और एक डिटेल कंपैरिजन होने वाला है दोनों के बीच में। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी विनती करना चाहूंगा, अगर आप हमारे चैनल पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले मैं डिजाइन वाइज शुरुआत करूंगा। डिजाइन वाइज दोनों ही गाड़ी हैचबैक सेगमेंट की गाड़ी है। अगर हम बात करते हैं लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई, तो दोनों गाड़ियों का आपको दिख रहा होगा। सो डायमेंशन वाइज अगर हम बात करें बाहर से दिखने में कौन सी गाड़ी ज़्यादा बड़ी लगती है तो वो है hyundai Eon। लेकिन अगर हम बात करते हैं इंटीरियर डिज़ाइन की, तो इंटीरियर वाइज आपको hyundai Eon में ज़्यादा यहाँ पे कम स्पेस देखने को मिलेगा, जबकि alto 800 का जो इंटीरियर आप देख पा रहे हो इसमें आपको ज़्यादा स्पेसियस देखने को मिलता है। अब यहाँ पे इसके पीछे मैं आपको एक कारण बताता हूँ। जो hyundai Eon की सीट्स है काफ़ी भरी भूरी हैं, जबकि alto 800 की सीट उतनी ज़्यादा हैवी नहीं आती है, जिस वजह से अंदर की तरफ जो स्पेस ज़्यादा वो alto 800 में ज़्यादा आता है, जबकि hyundai Eon दिखने में बड़ी है लेकिन अंदर से थोड़ी कंजस्टेड महसूस होती है। सो अगर आप डिज़ाइन के मामले में बात करें तो पर्सनली यहाँ पे मैं डिज़ाइन की बात करूँ तो हाँ, यहाँ पे लुक्स के मामले में hyundai Eon बहुत अच्छी है, लेकिन अगर हम प्रैक्टिकलिटी स्पेस की बात करें तो alto 800 ज़्यादा अच्छी होती है। बाकी कंफर्ट की बात करें तो अगेन यहाँ पे hyundai Eon आगे है। इंजन्स की बात करें तो देखिए alto 800 में आपको 800 सीसी का इंजन आता है जो कि 47 bhp का पावर जनरेट करती है और गाड़ी 145 किलोमीटर प्रति घंटे का टॉप रफ्तार छू सकती है। Eon की बात करूँ तो इसमें आपको 800 सीसी और 1000 सीसी दो प्रकार के इंजन ऑप्शन मार्केट में आ जाएंगे, जो कि दो मॉडल आया करते थे। पैंसठ बीएचपी का मैक्सिमम पावर जनरेट करती है और ये गाड़ी आराम के साथ 150 का रफ्तार छू सकती है। तो देखो, अगर मैं इंजन पावर की बात करूँ तो यहाँ पे Eon का पावर बहुत ज़्यादा है एज कंपेयर टू alto 800। लेकिन यहाँ पे जो alto 800 का इंजन है ये बहुत ज़्यादा कमाल का है। कम सीसी और कम पावर होने के बावजूद भी ये कहीं भी Eon को टक्कर देता है और यहाँ पे दोनों में कांटे की कंपटीशन है। तो अगर हम बात करते हैं गाड़ी में ज़्यादा पावर किस में देखने को मिलती है तो वो hyundai Eon है, लेकिन यहाँ पे पावर कम होने के बावजूद भी ऑल्टो Eon को बराबर की टक्कर देती है। यहाँ पे हम बात करते हैं माइलेज के सेक्शन में। माइलेज वाइज alto 800 पेट्रोल पे आपको आराम के साथ यहाँ पर सिटी के अंदर 14 से 18 तक का माइलेज निकाल देगी और सीएनजी पे तो ये कमाल कर जाती है, 35 किलोमीटर तक का माइलेज दे सकती है ऑन सीएनजी 1 लीटर। वहीं बात करूं Eon की तो Eon का माइलेज उतना ज़्यादा मैं खास नहीं मानता हूं। ये गाड़ी पेट्रोल पे आपको सिटी में देती है 12 से 15 तक का माइलेज मैक्सिमम टू मैक्सिमम, और सीएनजी पे ये गाड़ी कहीं ना कहीं 18 से 22 तक का माइलेज निकाल देती है। सो अगर हम बात करते हैं यहाँ पे सीएनजी वैल्यूज में तो यहाँ पे अगेन मारुति सुजुकी एक माइलेज मशीन है, तो यहाँ पे अगर आपकी जरूरत माइलेज है तो ऑल्टो बहुत अच्छी एक चॉइस हो सकती है।
बाकी माइलेज के मामले में मैं ज़्यादा hyundai Eon को उतना प्रेफरेंस नहीं देने वाला, क्योंकि माइलेज के मामले में यहाँ पे मैं आप साफ साफ फर्क देख सकते हो। ऑल्टो सीएनजी पे 35 की देती है, तो वहीं ईऑन मैक्सिमम से मैक्सिमम तो 25 दे देगी, उससे अधिक नहीं जाने वाली है। तो आप समझ चुके होंगे माइलेज के लिए क्या बेहतर है। हाँ, इंटीरियर्स की बात करूं तो हाँ, ऑल्टो का इंटीरियर दिखने में बहुत बेसिक लगता है। एम पी थ्री और टच स्क्रीन इसमें आप लगवा सकते हैं, बाद में 4 स्पीकर आ जाते हैं और power steering, power windows, AC heater आ जाते हैं। बाकी जो डैशबोर्ड है ये काफ़ी बेसिक लगता है देखने में। जबकि ईऑन की बात करूँ तो इस गाड़ी के अंदर जब आप बैठोगे तो आपको बिल्कुल एक मॉडर्न सा फील आने वाला है और काफ़ी लग्जरियस देखने को मिलता है। हालांकि टच स्क्रीन एम पी थ्री इसमें भी बाद में लगवाया जा सकता है, 4 स्पीकर, एसी हीटर इसमें भी आते हैं, पावर स्टीयरिंग इसमें भी आते हैं। सो अगर मैं इंटीरियर्स की फील की बात करूँ तो फीलिंग आपको एक जबरदस्त लग्जरी वाली hyundai eon दे रही है। वहीं alto 800 में बैठने में आपको एक बिल्कुल एक बेसिक कार वाला महसूस होने वाला है, लेकिन जो मैं फीलिंग की बात करता हूँ तो hyundai eon आपको ज्यादा अच्छी देगी। अब प्राइसिंग की बात करता हूँ तो मार्केट के अनुसार मैं आपको बताता हूँ alto 800 काफी महंगी मिलती है। alto 800 अगर आप 2014 से 17 वाला मॉडल लेने जाओगे तो आपको 2 लाख से 2,80,000 रुपये खर्च करने पड़ सकते हैं। और वहीं अगर आप 2012 से 14 वाला मॉडल लेने जाओगे तो आपको आराम के साथ 1,60,000 से 2 लाख रुपए तक देने पड़ सकते हैं। तो प्राइस यहाँ पे आप देख पा रहे हो ऑल्टो का बहुत ज्यादा हाई रीसेल वैल्यू होता है, जबकि ईऑन आज के डेट में मार्केट में काफी सस्ते में अवेलेबल है। इवन 2014 से लेकर 2017 तक का मॉडल आपको 1.5 से 2 लाख रुपए में बहुत आराम के साथ आ जाएगी। और प्लस यहाँ पे ईऑन एक लग्जरी सेगमेंट की मैं इसे हैचबैक ज्यादा कहूंगा और ऑल्टो एक बेसिक सेगमेंट की हैचबैक है। तो यहाँ पे प्राइस के अकॉर्डिंग ईऑन तो मार्केट में बहुत सस्ती मिल जाएगी, लेकिन अगर हम बात करते हैं किसके लिए कौन सी गाड़ी ज़्यादा बेहतर है, देखिए अगर आपको गाड़ी प्रैक्टिकल चाहिए, मतलब आपको माइलेज भर के चाहिए और आपको ज़्यादा मॉडर्न बेसिक जैसे लग्जरियस से ज़्यादा मतलब नहीं रखना है, तो ऑल्टो एक ज़्यादा बेहतर ऑप्शन हो सकती है। लेकिन अगर आपको एक गाड़ी के अंदर एक फीलिंग चाहिए, एक लग्जरीनेस का मजा चाहिए और थोड़ी ठोसपन चाहिए गाड़ी में, तो वहाँ hyundai eon ज़्यादा अच्छी चॉइस हो सकती है। ओवरऑल ऑल्टो भी एक अच्छी गाड़ी है और hyundai भी अच्छी गाड़ी है, लेकिन ऑल्टो में आपको एक चीज़ बहुत खाली खालीपन सा अंदर से महसूस होता है और थोड़ी सी हल्की गाड़ी लगती है, जबकि hyundai eon काफ़ी भरी भरी गाड़ी लगती है और एक, एक फीलिंग आती है कि आप किसी कोई ठोस गाड़ी चला रहे हो। ओवरऑल दोस्तों ऑल्टो बेहतर या hyundai, देखिए प्राइस के अकॉर्डिंग hyundai मेरे ख्याल से eon ज़्यादा अच्छा ऑप्शन हो सकता है, लेकिन अगर आप पैसे लगाकर ऑल्टो का सीएनजी लोगे तो आपके जेब के लिए बहुत हल्का साबित होने वाला है, स्पेशली सीएनजी मॉडल पे। ओवरऑल दोस्तों आपको ऑल्टो पसंद आता है या eon, comment बॉक्स में जरूर बताएं और भी ऐसे वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें Auto Compare.